आज हम लोग बात करेंगे गेल इंडिया के ऊपर। 140 में चल रहा है ये स्टॉक, 2% का डाउन दिखाई दे रहा है और 3 पॉइंट्स का ये डाउन है। क्यों गिरावट हुआ है? अचानक से इसमें गिरावट आ गया है और इस गिरावट का वजह क्या है? इसका वजह है बाईबैक। बाईबैक का प्राइस, बाईबैक का प्राइस बहुत ही करीब आया है, इसलिए इसमें गिरावट आ चुका है। और ये क्या न्यूज़ है, ये पूरी बाईबैक का न्यूज़ मैं आपको बताऊँगा। उसके साथ साथ इंटरिम डिविडेंड भी दिया गया है, वो भी मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में। हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट में बीएसई में आकर ये दिखाई दे रहा हूँ। देखिए ये पीडीएफ मैं डाउनलोड कर चुका हूँ। इसमें अगर आप देखेंगे तो करीब करीब 7 करोड़ शेयर्स इसमें बाईबैक होंगे और बाईबैक का प्राइस देखिए डेढ़ सौ रुपये है। वन फिफ्टी रुपीज़ का बाईबैक होने वाला है। वन फिफ्टी रुपीज़ का बाईबैक प्राइस है। इसके वजह से इसमें गिरावट आ चुका है और गिरावट की वजह से अभी ये वन फोर्टी रुपीज़ में चल रहा है और आपका बाईबैक प्राइस है वन फिफ्टी रुपीज़। अगर आपको बाईबैक में अप्लाई करना है तो कब करना पड़ेगा, तो रिकॉर्ड डेट क्या है, तो रिकॉर्ड डेट है ये देखिए ट्वेंटी एट्थ जनवरी। ट्वेंटी एट्थ जनवरी को बाईबैक डेट का रिकॉर्ड डेट है। रिकॉर्ड डेट यानी ट्वेंटी एट्थ जनवरी के अंदर आपको डीमैट अकाउंट में गेल का बाई गेल का शेयर रखना पड़ेगा, तो ही आप बाईबैक के लिए एलिजिबल है। याद रखना 28 जनवरी के अंदर आपके पास गेल का शेयर होना चाहिए डीमैट में, तो ही आप एलिजिबल है। और ये 28 जनवरी सिर्फ बाईबैक का रिकॉर्ड डेट नहीं है, ये 28 जनवरी इंटरिम डिविडेंड का भी रिकॉर्ड डेट है। वो कब हो रहा है देखिए, देखिए 25% दस रुपये का फेस वैल्यू है, आप सभी को पता है, और उसका 25% यानी ढाई रुपये, टू पॉइंट फाइव जीरो पैसा इंटरिम डिविडेंड के हिसाब से दिया जा रहा है। और अगर आपको ये चाहिए तो आपको रिकॉर्ड डेट से पहले यानी 28 जनवरी से पहले इसको अपने डीमैट अकाउंट में रखना पड़ेगा, याद से रखना 28 जनवरी। अभी मैं आपको बताऊंगा अभी आपको क्या करना चाहिए, चार्ट में क्या चल रहा है, तो चार्ट की तरफ चलते हैं। तो चार्ट के ऊपर आ चुकी है। चार्ट में आपको देखने को मिल जाएगा गेल बहुत ही तेज़ी के साथ भागा है। एक बात बताना चाहता हूँ, दो सपोर्ट लेवल्स है, दो सपोर्ट लेवल्स है। एक है इधर, इधर तक ये आ चुका है। आज देखेंगे तो ये सपोर्ट लेवल को ये सपोर्ट बनाकर ऊपर की तरफ अभी ये ट्रेड करता हुआ नजर आएगा आपको। ये एक सपोर्ट लेवल है जो ये इधर है और एक सपोर्ट लेवल है ये है इधर। ये दोनों सपोर्ट लेवल पर अगर ये आता है तो आप चाहे तो इसमें बाई करके बाई बैक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको गेल पसंद है, अगर आपको बाई बैक में नहीं मिलता है तब भी, तब भी आप गेल को ये कंटिन्यू कर सकते हैं। आपके पास अगर शेयर होता है और आपको अगर गेल पसंद होता है आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि आप दोनों सपोर्ट के आसपास खरीदे होंगे। अगर आपको लगता है ये नीचे वाले सपोर्ट में आपको खरीदना चाहिए, ये है 129, इतना तक नीचे आने का चांसेस बहुत ही कम है। आप चाहे तो इधर भी खरीद सकते हैं। ये करीब करीब आता है के आसपास आता है। इधर अगर आप खरीदते हो दोनों सपोर्ट में, तो अगर आप बाईबैक में अप्लाई करते हो और आपका शेयर का बाईबैक नहीं होता है तब भी आप gail में कंटिन्यू कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर आप सपोर्ट में खरीदते हो। अगर अभी जाकर खरीद लेते हो, जो लोग 144 में खरीदे होंगे वो लोग वो लोग फंसे होंगे, क्योंकि अगर 150 में बाईबैक जो है, अगर बाईबैक में उन लोग का शेयर बाईबैक नहीं हुआ तो वो लोग फंस चुके होंगे, क्योंकि अगर ये शेयर धीरे धीरे करके ऊपर जाता होगा तो आपका जो मनी है इसमें अटक जाएगा और आप दूसरे शेयर में इन्वेस्ट करके पैसा कमा नहीं पाएंगे। इसलिए बता रहा हूँ, अगर आपको gail में बाईबैक के लिए अप्लाई करना है और इंटरिम डिविडेंड भी चाहिए तो दो लेवल्स मैं बता चुका हूँ, दो सपोर्ट लेवल पर आप चाहे तो खरीद सकते हैं। फ्रेश करके दिखा देता हूँ, ये दोनों सपोर्ट लेवल्स है, ये दोनों सपोर्ट लेवल्स पर आप चाहे तो खरीद सकते हो। और ये खरीदना पड़ेगा ट्वेंटी जनवरी, ट्वेंटी जनवरी के अंदर डीमैट में रहना पड़ेगा, यानी आपको उससे पहले खरीदना पड़ेगा gail में ये कंटिन्यू करने के लिए। ये छोटा सा वीडियो आपको कैसे लगा, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।